फ्रेंड्स, बहुत से कमेंट आए हैं कि उनके कंप्यूटर में c drive full दिखा रहा है या फिर फ्री स्पेस कम दिखा रहा है। Welcome to my channel sankytechy। जब आप कोई वीडियो एडिटर या फोटो एडिटर यूज करते हैं, ऑनलाइन गेम खेलते हैं, उस केस में होता क्या है कि आपके पीसी में टेम्पररी फाइल्स क्रिएट होती हैं। इसी तरह आप अलग-अलग वेबसाइट सर्च करते हैं तो कुछ वेबसाइट्स के कैच आपके c drive में स्टोर रहती हैं। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम विंडोज के क्लीन मैनेजर यूटिलिटी को यूज करके हम c drive को क्लीन कर सकते हैं without losing our important data. बढ़ते हैं वीडियो में, let's go. Clean manager utility को ओपन करने के दो तरीके हैं। फर्स्ट, आप जाइए माय कंप्यूटर पर, इसको ओपन कीजिए, आप जाइए c drive पे, इस पर राइट क्लिक कीजिए, देन सेलेक्ट प्रॉपर्टीज। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डिस्क क्लीन अप, हमें इस पर क्लिक करना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर कुछ फाइल सर्च करके आपको एक पॉपअप बॉक्स ओपन करके दिखाएगा। फर्स्ट है डाउनलोडेड प्रोग्राम फाइल्स 0 बाइट्स। यहाँ पर प्रोग्राम का नाम है, आगे इसकी मेमोरी कितनी आपके c drive की यूज कर रहा है आपको यहाँ पे दिखाई देगा। नेक्स्ट है टेम्पररी इंटरनेट फाइल्स, यहाँ पर ये है 1.09 MB। इसी तरह ऑफलाइन वेब पेज है, विंडोज एरर है, डायरेक्ट एक्स शेडर कैच मेमोरी है, डिलीवरी ऑप्टिमाइजेशन फाइल्स है, डाउनलोड्स है, रिसाइकिल बिन है, टेम्पररी फाइल्स है और थंबनेल है। जैसे जैसे हम चेक करते जा रहे हैं बॉक्स को, आप देखेंगे total amount of disk space you gain 28 GB। इसको डिलीट करने से पहले, हमारी c drive को क्लीन करने से पहले एक बार मैं आपको दिखा दूं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरी c drive में लगभग 49.6 GB space खाली है। After cleaning through clean manager utility हम चेक करेंगे कि कितना स्पेस हमारे c drive में खाली होता है। देखिए यहाँ पर total amount of disk space you gain 28.2 GB है। दोस्तों इसमें आपको ध्यान रखना है कि इसमें आपका डाउनलोड्स का पेज भी आपको दिखा रहा है। आपको यदि सभी डाउनलोड्स फाइल को डिलीट करना है तो आप इस चेक बॉक्स को चेक कर लीजिए, अदरवाइज आप इसको अनचेक कर दीजिए। देखिए अनचेक करने के बाद भी मेरे पास 28.1 GB space मेरे को खाली करके ये देगा। Now click on okay. इसके बाद नेक्स्ट आपसे पूछ रहा है, are you sure to want to delete permanently these files, click on delete files. इसके बाद जब हम क्लिक करते हैं इस पर तो देखिए यहाँ पर क्लीनिंग अप ड्राइव सी और अलग-अलग फाइल्स को यहाँ पर वो क्लीन कर रहा है, डिलीट कर रहा है। फ्रेंड्स, डिस्क क्लीन अप की इस प्रोसेस को आप एक दो बार रिपीट कीजिए और एवरी टाइम आपको सेलेक्ट करना है, टेम्परेरी फाइल के चेक बॉक्स को चेक करना है, ओके करना है, डिलीट फाइल्स पे फिर से क्लिक करना है। इस तरह आपकी एक्स्ट्रा टेम्परेरी फाइल्स हर बार डिलीट होती जाएंगी। फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए मैंने एक दो बार ट्राई किया है, 49.6 जीबी हमारे पास फ्री स्पेस था, अभी 73.3 जीबी स्पेस हमारे पास फ्री हो गया है। लगभग 23 जीबी हमारे पास स्पेस एक्स्ट्रा आ गया है। यहाँ पर हमारे पास टेम्परेरी फाइल्स पूरी एक साथ डिलीट नहीं हो रही। इन टेम्परेरी फाइल्स को एक साथ डिलीट करने के लिए आप देखिए प्रेस कीजिए विंडो प्लस आर, देन आपको टाइप करना है percentage temp, then again percentage, then click on okay. यहाँ पर आप देखेंगे आपको बहुत सी टेम्परेरी फाइल्स यहाँ पर दिखाई देंगी। आपको करना क्या है, कंट्रोल ए से इनको सेलेक्ट ऑल कर लेना है, देन क्लिक ऑन डिलीट। यहाँ पर हमें इनको डिलीट करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर कुछ फाइलें डिलीट नहीं हो पाएंगी, आप इनको सेलेक्ट ऑल करके स्किप कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमारे पास टेम्प फाइल में अब कुछ ही फाइल बची हैं। हम इसको क्लोज कर देते हैं, पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं और देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास 46 जीबी था स्पेस, अभी वो 93 जीबी स्पेस हमारे पास खाली हो गया है। इस प्रोसेस को आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। Friends, disk cleanup utility open करने का शॉर्टकट है विंडो प्लस आर प्रेस कीजिए। यहाँ पर आप लिखिए clean manager, C L E N M G R, then hit enter. देखिए यहाँ पर हमसे पूछ रहा है ड्राइव सेलेक्ट करने के लिए, आप ड्राइव सी सेलेक्ट कर लीजिए, देन क्लिक ऑन ओके। जब आप यहाँ पर ओके पर क्लिक करेंगे, देखिए सेम ओपन हुआ है, डिस्क क्लीनअप यूटिलिटी यहाँ पे ओपन हो गई है। यहाँ से आप इन चेक बॉक्स को चेक करके एंड क्लिक करके ओके पर डिलीट फाइल्स करके आप अपनी c drive को फ्री कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस तरह आप बिना इंपॉर्टेंट डाटा को डिलीट किए हुए आप c drive के स्पेस को बढ़ा सकते हैं, टेम्परेरी फाइल को डिलीट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.